हेलो माय डियर फ्रेंड्स, मैं Vivek Kumar आप सभी का आपके और अपने YouTube चैनल UV Competitions में स्वागत करता हूं। मेरे प्यारे साथियों, railway recruitment board RRB ने railway ALP भर्ती 2024 5696 पदों की भर्ती का डिटेल्ड सेंट्रलाइज्ड एम्प्लॉयमेंट नोटिस जारी कर दिया है। साथियों मेरे, रेलवे की यह भर्ती जो कि असिस्टेंट लोको पायलट के लिए होने वाली है, जो कि जम्मू, श्रीनगर, चंडीगढ़, अजमेर, गोरखपुर, मुजफ्फरपुर, गुवाहाटी, मालदा, पटना, सिलीगुड़ी, रांची, बिलासपुर, प्रयागराज, भोपाल, अहमदाबाद, मुंबई, कोलकाता, भुवनेश्वर, सिकंदराबाद, बेंगलुरु, चेन्नई और तिरुवनंतपुरम इत्यादि बोर्ड्स में होने वाली है। साथियों मेरे, डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट जो है उसके अनुसार आइए हम बात करते हैं कि डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट में क्या है। मेरे प्यारे साथियों, recruitment of assistant loco pilot ALP भर्ती के लिए ऑनलाइन एप्लीकेशन 20 जनवरी 2024 से शुरू होंगे, जो कि 19 फरवरी 2024 तक भरे जाएंगे। साथियों मेरे, मॉडिफिकेशन का जो है टाइम वह 20 फरवरी 2024 से लेकर 29 फरवरी 2024 तक रहेगा, जिसमें आपको एक्स्ट्रा पे करना होगा आरआरबी को। इसके लिए RRB detailed field in create an account from the chosen and choose RRB can not be modified. मेरे प्यारे साथियों, ऑनलाइन एप्लीकेशन ही भरे जाएंगे, यानी कि आपको जो फॉर्म भरना है वो ऑनलाइन ही भरना है, ऑफलाइन कोई फॉर्म नहीं फिल किया जाएगा RRB ALP एग्जाम के लिए। साथियों मेरे, असिस्टेंट लोको पायलट की ये भर्ती जो कि लेवल 2 की भर्ती है, इसका इनिशियल पे उन्नीस हज़ार नौ सौ रुपये है और इसके के लिए मेडिकल स्टैंडर्ड ए वन क्लास होना चाहिए। टोटल वैकेंसी पाँच हज़ार छः सौ छियानवे है। एज की बात करें तो एज मिनिमम एज 18 साल और मैक्सिमम 30 साल होनी चाहिए। एज का क्राइटेरिया 1 जुलाई 2024 के अनुसार होगा। साथियों, कैंडिडेट को फॉर्म भरने से पहले जो नोटिफिकेशन है, डिटेल्ड नोटिफिकेशन, उसको अच्छे से पढ़ लेना चाहिए। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया की बात करें तो इसमें 10वीं पास प्लस में आईटीआई मांगी गई है। इसके अलावा 10वीं पास प्लस में डिप्लोमा, 3 वर्षीय डिप्लोमा, या इसके अलावा 10वीं पास साथ ही साथ बीटेक ग्रेजुएट भी, यानी कि ग्रेजुएट भी, डिग्री वाला भी इसके लिए अप्लाई कर सकता है। मेरे प्यारे साथियों, मेडिकल फिटनेस की बात करें तो मेडिकल फिटनेस ए वन क्लास का होना चाहिए। एज की क्राइटेरिया 1 जुलाई 2024 के अनुसार होना चाहिए। कैंडिडेट को रेलवे के जोन के अकॉर्डिंग ही वैकेंसीज में फिलअप करना चाहिए।
इसके अलावा बात की जाए तो 29 फरवरी 2024 के बाद आरआरबी किसी भी प्रकार की एंट्री के लिए एप्लीकेशन में किसी प्रकार का मॉडिफिकेशन का टाइम नहीं देगा। जो कैंडिडेट सीबीटी के राउंड फर्स्ट में सौ में क्वालिफाई करेंगे, 15 गुना कैंडिडेट जितनी वैकेंसी है उसके 15 गुना कैंडिडेट को नॉर्मलाइजेशन के बाद सीबीटी टू में शामिल किया जाएगा, जिसकी जानकारी ऑफिशियल वेबसाइट पर एसएमएस और ईमेल के माध्यम से दे दी जाएगी। नेगेटिव मार्किंग की बात की जाए तो इस भर्ती परीक्षा में नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड रहेगा, जो कि सीबीटी वन और सीबीटी टू दोनों में रहेगा। इसमें जो एग्जाम है वह कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा मेरे प्यारे साथियों। इसके अलावा जो भी आपका एग्जाम है उसमें बहुत सारी चीज़ें बैन है, जैसे पेन ड्राइव, लैपटॉप, कैलकुलेटर इत्यादि बैन रहेंगे। इसके अलावा बात की जाए तो कैंडिडेट के लिए क्या-क्या ज़रूरी है, ये फॉर्म भरने का, फॉर्म फिल करने का वो है कि कैसे कैसे फॉर्म फिल किया जाए। ठीक है, फॉर्म फिल करने के लिए आपको किसी भी फ्री ट्रेन ट्रेवल फैसिलिटी मिलेगी एस सी एस टी को। इसके अलावा कैंडिडेट को जो वैकेंसीज है उनका क्या है, तो मेडिकल की बात करें तो physically fit in all respect होना चाहिए। विजन स्टैंडर्ड की बात करें तो distance vision, vision six by six, six by six without glasses with fogging test must not accept plus two D. Near vision होना चाहिए zero point six, zero point six without glasses and must pass. Pass होना चाहिए test of colour vision, binocular vision, field of vision, night vision, mesopic vision इत्यादि। मेरे प्यारे साथियों, किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए W W W dot Indian railways dot G O V dot in पर आप लॉगिन करके चेक कर सकते हैं। नेशनलिटी सिटीजनशिप की बात की जाए तो कैंडिडेट इंडिया का होना चाहिए, नेपाल का हो, भूटान का हो, तिब्बत रिफ्यूजी का हो, एक एक उन्नीस सौ बासठ के बाद का। इसके अलावा a person of Indian origin, Indian origin का जो person Pakistan, Burma, Sri Lanka, East African countries of Kenya, Uganda, the United Republic of Tanzania में हो वो भी चलेगा। एज क्राइटेरिया 18 से लेकर 30 साल तक का है। एज रिलैक्सेशन की बात करें तो एस सी एस टी के लिए 5 साल, OBC non creamy layer candidate के लिए 3 साल, एक्स सर्विसमैन कोई कैंडिडेट है तो उसके लिए भी 3 साल, ओबीसी एनसीएल का तो 6 साल और एस सी एस टी का तो 8 साल का एज का रिलैक्सेशन मिलेगा। जिनके पास C group C and group D railway staff with minimum 3 year service हो चुकी है उनके लिए मैक्सिमम एज 40 साल, ओबीसी के लिए 43 और एस सी एस टी के लिए 45 साल। क्वेसी एडमिनिस्ट्रेटिव ऑफिस का अगर बंदा है तो 5 साल का एज रिलैक्सेशन मिलेगा। फीमेल कैंडिडेट है उनके लिए जनरल कैटेगरी की 35 साल तक, ओबीसी की 38 तक और एस सी एस टी की 40 साल तक इसके लिए एलिजिबल है।
साथियों मेरे डेट ऑफ बर्थ की बात की जाए तो upper limit of date of birth not before कब से दो सात उन्नीस सौ चौरानवे का से पहले का ना हो जनरल का, ओबीसी का दो सात उन्नीस सौ इक्यानवे से पहले के ना हो और एस सी एस टी का दो सात उन्नीस सौ निवासी से पहले का ना हो। और मिनिमम एज की बात करें तो एक सात दो हज़ार छः के बाद का कोई ना हो। मेरे प्यारे साथियों, qualification की बात करें तो qualification जो है उसके अनुसार एजुकेशनल मतलब टेंथ प्लस में टेक्निकल qualification होनी चाहिए। एग्जामिनेशन फीस की बात करें तो ऑल कैंडिडेट के लिए एग्जामिनेशन फीस पाँच सौ रुपये है। उसके अलावा S C S T ex serviceman, female, transgender, minorities और इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास ईबीसी इनके लिए ढाई सौ रुपये फीस है। फीस का पेमेंट ऑनलाइन मोड से ही होगा, यूपीआई पेमेंट भी एक्सेप्टेबल होगा। इसका इकोनॉमिकली बैकवर्ड क्लास ईडब्ल्यूएस जिनकी इनकम पचास हज़ार से कम है उन्हें ईडब्ल्यूएस कैटेगरी में शामिल किया जाएगा। अगर आपने CBT all candidate must clearly mention that their bank detail in their इसमें भरे, यदि आपने सीबीटी वन में अप्लाई किया है और आपका फीस रिफंड हो सकता है तो होगा। वर्टिकल रिजर्वेशन मिलेगा S C S T O B C general को, जो भी है वर्टिकल रिजर्वेशन जो भी होगा वो मिलेगा इसमें। इकोनॉमिकली वीकर को भी मिलेगा, हॉरिजॉन्टल रिजर्वेशन भी है इसमें, एक्स सर्विसमैन के लिए रिजर्वेशन भी है। इसके अलावा नो ऑब्जेक्शन रिक्रूटमेंट प्रोसेस क्या है साथ ही मेरा ऑनलाइन एप्लीकेशन तो अप्लाई किया जाएगा, मतलब ऑनलाइन एप्लीकेशन सबमिट करना पड़ेगा। पहले होगा फर्स्ट स्टेज सीबीटी, उसके बाद सेकंड स्टेज सीबीटी, फिर उसके बाद computer based aptitude test CBAT, फिर होगा डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, फिर होगा मेडिकल एग्जामिनेशन। यानी ये सारी चीज़ें होंगी। यानी कि कितने स्टेज हो गए, फाइव स्टेज का एग्जाम है ये। फर्स्ट स्टेज सीबीटी की बात की जाए तो फर्स्ट स्टेज सीबीटी और ये ओनली स्क्रीनिंग टेस्ट है जिसमें पंद्रह गुना कैंडिडेट को पास किया जाएगा और सीबीटी टू बेस जो है इसमें नॉर्मलाइजेशन के अनुसार मेरिट बनेगी। CBT one shall not be counted while preparing the final panel, final panel में ये काउंट नहीं होगा। जो कैंडिडेट ओबीसी एससी एसटी के सीबीटी टू के लिए क्वालिफाई करेंगे उन, उनकी age shall continue to be treated as candidate of their respective reservation communities. CBT one के पैटर्न की बात करें तो पैटर्न और syllabus की बात करें तो इसका 60 मिनट का पेपर होगा, पिचहत्तर क्वेश्चन आएंगे पिचहत्तर नंबर के, प्रत्येक क्वेश्चन एक नंबर का होगा। मार्क्स की बात करें तो इसमें नेगेटिव मार्किंग वन बाई थर्ड रहेगी। ये नॉर्मलाइजेशन का पेपर है सीबीटी जो कि मल्टीपल शिफ्ट्स में होगा।
मिनिमम पासिंग मार्क की बात करें तो जनरल के लिए 40 परसेंट, ओबीसी के लिए 30 परसेंट, एस सी के लिए 30 परसेंट और एसटी के लिए 25 परसेंट होने चाहिए। इसके syllabus की बात करें तो मैथमेटिक्स में number system, BODMAS, decimal fraction, LCM, HCF, ratio and proportion, percentage, mensuration, time and work, time and distance, simple and compound interest, profit and loss, algebra, geometry and trigonometry, elementary statistics, square root, age calculation, calendar and clock, pipe and cisterns आएंगे। मेंटल एबिलिटी में analogies, alphabetical and number series, coding, decoding, mathematical operation, relationship, syllogism, jumbling, Venn diagram, data interpretation and sufficiency, conclusion and decision making, similarities and differences, analytical reasoning, classification, direction, statement, argument इत्यादि आएंगे। इसके अलावा जनरल साइंस आएगी टेंथ लेवल तक की, जनरल अवेयरनेस आएगा। सेकंड स्टेज सीबीटी जो है, जो कैंडिडेट फर्स्ट स्टेज में शॉर्ट लिस्ट किए जाएंगे पंद्रह गुना, वो सेकंड स्टेज सीबीटी देंगे और सीबीटी जो टू है उसका पैटर्न पार्ट ए और पार्ट बी दो पेपर होंगे। टोटल समय मिलेगा दो घंटे तीस मिनट का। पार्ट ए के लिए नब्बे मिनट जिसमें सौ क्वेश्चन होंगे, पार्ट बी में साठ मिनट मिलेगी, पिचहत्तर क्वेश्चन होंगे और नेगेटिव मार्किंग वन थर्ड ही रहेगी। उसके लिए syllabus जो है वो mathematics, general intelligence and reasoning, basic science and engineering ये होगा। पार्ट बी में जो भी आपने टेस्ट क्वालिफाई किया उसके अकॉर्डिंग होगा। क्वालिफाइंग परसेंट थर्टी फाइव परसेंट होगा syllabus ऑफ वेरियस ट्रेडर्स के लिए। Part B qualifying test for CBT two electric qualification of candidate, कौन कौन से qualification होनी चाहिए? Electrical engineering and combination of various stream of electrical engineering, उनके लिए जो syllabus आएगा electrician, instrument, mechanic, wireman, armature and coil winder, इनके लिए होंगे। Subject choice, mechanical engineering and combination of various stream of mechanical engineering के लिए fitter, mechanic, motor vehicle, tractor, machine, mechanic diesel, turner, machinist, refrigeration and air conditioning mechanic, heat engine, millwright maintenance इत्यादि। ये सारे के सारे ट्रेड होंगे। कौन कौन से सब्जेक्ट आप चूज कर सकते हैं। उसके बाद जब सीबीटी टू क्लियर कर लोगे तब होगा सीबीएटी, जो कि क्या है, कैंडिडेट का कंप्यूटर बेस्ड टेस्ट होगा। ठीक है, सीबीएटी जब कर लोगे तो सीबीटी के बाद क्वालिफाइंग मार्क्स मिलेंगे, स्कोर मिलेगा 42 मार्क्स इन ईच टेस्ट में आपका होना चाहिए, 70% वेटेज मिलेगा पार्ट ए और पार्ट बी का। उसके बाद होंगे डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन, और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद आपका फाइनल सबमिशन होगा। तो मेरे प्यारे साथियों, अब आती है कि कौन-कौन से डिपार्टमेंट में या सॉरी कौन-कौन से बोर्ड में किस प्रकार से भर्तियां हैं। अनफेयर मीन्स का यूज ना करें, किसी भी प्रकार की जानकारी के लिए बोर्ड की वेबसाइट पर जाएं। ठीक है, मिनिमम qualification आपके सामने है। मिनिमम qualification की बात करें तो मैट्रिकुलेशन होनी चाहिए, साथ में ITI, ITI fitter, electrician, instrument, mechanic, millwright maintenance, mechanic, mechanic radio and TV, electronic mechanic, mechanic motor vehicle, wireman, tractor machine इत्यादि, आरएसी। उसके अलावा आप डिग्री वाले कैंडिडेट हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं और डिप्लोमा वाले हैं तो भी अप्लाई कर सकते हैं। अलग-अलग जोन के लिए अलग-अलग वैकेंसीज है। टोटल बात करें अहमदाबाद जोन की तो 238 वैकेंसी, अजमेर के लिए 228, बेंगलोर के लिए 473, भोपाल के लिए 219, भुवनेश्वर के लिए पैंसठ, सॉरी 280, बिलासपुर के लिए 124 और एसईसीआर रीजन के 1192। अलग-अलग रीजन का नॉर्थ रीजन, साउथ रीजन सबके लिए अलग-अलग वैकेंसी दी गई है। कुल मिलाकर 5696 वैकेंसीज हैं। कास्ट सर्टिफिकेट का फॉर्मेट, ओबीसी के लिए सर्टिफिकेट का format, self declaration of OBC NCL के लिए, income and asset certificate to be produce by, ये सारे सर्टिफिकेट का फॉर्मेट यहाँ पर दिया गया है। तो मेरे प्यारे साथियों, ये था ALP भर्ती 2024 का डिटेल्ड एडवर्टाइजमेंट। किसी भी प्रकार की अन्य जानकारी के लिए आप कमेंट कीजिए, आपका कमेंट हमारे लिए सर्वोपरि है। वीडियो देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद। Thank you so much. मिलते हैं एक नए वीडियो के साथ आपके और अपने YouTube चैनल UV competitions पर।